हिमाचल प्रदेश के पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह फिर से कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। IGMC में उपचाराधीन वीरभद्र सिंह की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, जिसके चलते उनका कोरोना टेस्ट किया गया, जिसमें आज सुबह उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पिछले काफी समय से IGMC में उपचाराधीन हैं और उनको स्वास्थ्य संबंधी कई और दिक्कतें भी हैं। ऐसे में उनका दोबारा कोरोना पॉजिटिव पाया जाना चिंता की बात है। इससे पहले वे 12 अप्रैल को कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और उसके बाद उन्हें chandigarh के MAX hospital में भर्ती करवाया गया था। वहीं उन्होंने गत 3 मार्च को कोरोना का पहला टीका भी लगवाया था। मैक्स से वापस आने के बाद shimla पहुंचते ही उनकी तबीयत खराब हो गई और उन्हें IGMC shimla में भर्ती करवाना पड़ा। तब से लेकर वे वहीं पर हैं, लेकिन आज सुबह उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। IGMC के एमएस डॉक्टर जनकराज ने उनके पॉजिटिव होने की पुष्टि की है।